देड़ साल से चल रहा रूस युक्रेन युद्ध अभी तक बे नतीजा है इसमें हर रोज नए-नए मोड आते हैं और ये युद्ध लगातार आगे बढ़ता जा रहा है बदलते वक के साथ युद्ध में नए-नए तक्नीकी हत्यार भी खूब तबाही मचा रहे हैं और ये दोनों देश इस तरह की तबाही वाले हत्यारों का जम कर इस्तिमाल भी कर रहे हैं ड्रोन आटाइक, सुखोई 35 फाइटर जेट, R35 मिसाइल, SU-57 लड़ा को विमान, F-16 फाइटर जेट्स जैसे कई नाम हैं जो इस युद्ध में आतंक का पर्याय बने हुए हैं कभी रूस युक्रेन पर भारी लगा तो कभी युक्रेन का दाव रूस के लिए परिशान करने वाला रहा, कुल मिला कर जंग जारी है और उस से होने वाली तबाही आए दिन देखने को मिल रही है आज के युद्ध का नतीजा काफी हद तक हतियारों की ताकत पर तै होता है इसलिए बहतर और ज्यादा घातक हतियार पाने की होड भी लगी रहती है हतियारों की दिशा में रूस ने एक बड़ी उपलब दी हासिल की है ये खबर यूक्रेन और यकीनन नाटो देशों के चिंता की लखी रेब बढ़ा सकती है कई महीनों के प्रयास और उतार चड़ाओ के बाद रूसी एरोस्पेस फोर्स ने अपनी पहली यूमपीसी फैप 1500-M54 हाई एक्सप्लोसी बब को एक टार्गेट पर फायर किया जो बिलकुल सटीक निशाने पर लगा इसकी सूचना एक पूरु सेने पाइलट और रूसी सेने विमानन ब्लॉगर फाइटर बॉमबर ने अपने टेलीग्राम चैनल पर दी है अब जरा इसकी घातक ताकत को भी समझ लीजी मूल रूप से ये बम ऐसे हत्यार है जिन में उडान के लिए कंट्रोल होते है जिससे वो दूर के लक्ष को उरते हुए भेज सकते है यही नहीं इस खतरनाक बम को न तो लक्ष के करीब ले जाने के जरुरत है और ना ही दुश्मन के फ्लाई जोन में जाने के जरुरत है इसे फिक्स रेंज से ही फायर करके टार्गेट को निस्ते नाबूत किया जा सकता है ब्लॉगर फाइटर बॉमबर के मताबिक सब कुछ सॉलिड है साथ ही सब कुछ नया है पांच मीटर की सटीकता के साथ ये बम एक एक्स्पलोसिव गड़ा बनाता है जिसका व्यास पंदरा मीटर है इसके अलावा इसकी गोली बारी से लगभग दो वर किलो मीटर तक के ख्षित्र को तबाह किया जा सकता है इस बम के विस्पोटक 700 किलोग्राम से कम है हालक ये बम वीकेस के SU-34 और SU-35 लड़ाकों विमानों द्वारा ले जाये जा सकता है जिने बड़ी संख्या में यूक्रेन युद में तैनात किया गया है दावों के मताबिक SU-34 लड़ाकों विमान कम से कम दो UMPC FAB 1500 M54 बम ले जा सकता है जिसे भविश्य में बढ़ाकर तीन कर दिया जाएगा ऐसे तीन बमों के साथ SU-34 एक समय में एक फायर कर सकता है या तीन अलग-अलग लक्षों पर एक साथ तीन बम फायर कर सकता है ब्लॉगर ने इस बात पर भी जोर डाला कि FAB प्रकार के ग्लाइडर बमों के हमले से बचने के लिए फिलहाल युक्रेणिन के पास कोई बचाओ नहीं है बम की अधिकतर ग्लाइडर रेंज FAB 500 M62 जैसे मौझूदा हलके बमों से कहीं अधिक है बम का परड़क्शन अब शर्तिया बढ़ने जा रहा है क्योंकि हालिया हुए इस परिक्षर से इसकी एक्यूरेसी और मारक शमता सिध हो चुकी है इसके नए ग्लाइडर डिजाइन की वएसे इसकी मारक सीमा में काफी बढ़ोतरी हुई है अब अंदाजा लगाईए कि सत्यार के फुल प्रूफ सफल ट्राइल के बाद ये यूकरेन के लिए किस कदर खतरनाक हो सकता है और यही वजह है कि इसे गेम चेंजर के तौर पर देखा जा रहा है